आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमसे पूछा गया नाभिकीय संलयन अभिक्रिया पृथ्वी पर एक प्रायोगिक तथा नियंत्रित ऊर्जा स्रोत के रूप में क्यों प्रयुक्त नहीं हुआ है? तो दोस्तों, यहाँ पे देखो, जो कि नाभिकीय संलयन होती है, एक नाभिकीय विखंडन होती है। नाभिकीय अभिक्रिया कौन कौन सी होती है? नाभिकीय संलयन और एक होती है विखंडन। ठीक है, तो नाभिकीय संलयन के दौरान क्या होता है, यहाँ पे नाभिकीय विखंडन में रेडियो एक्टिव तत्व बनते हैं, वो कंपोजिट होता है, मतलब कि जो डिकम्पोजिशन होता है, लास्ट में जो तत्व बनते हैं वो रेडियो एक्टिव होते हैं, तो मतलब कि जो वेस्ट होता है वो भी ख़राब होता है। ठीक है, और इस दौरान क्या होता है, इसमें हीलियम बनता है जो कि यूज में लिया जा सकता है। इस दौरान क्या होता है, नाभिकीय विखंडन के दौरान जो ऊर्जा मुक्त होती है वो कम होती है इसके कंपेयर में, तो यहाँ पे ज़्यादा होती है और यहाँ पे कम होती है। लेकिन फिर भी जो नाभिकीय संलयन है उसका उपयोग क्यों नहीं किया जाता, विखंडन का ही उपयोग क्यों किया जाता है? तो इसका कोई रीज़न है। इसका एक तो रीज़न है इसको नाभिकीय संलयन अभिक्रिया को स्टार्ट करना, तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे नाभिकीय प्रारंभ करना। ठीक है, एक तो ये कारण है। उसके लिए इसके प्रारंभ करने के लिए एक ऊर्जा की आवश्यकता होती है, मतलब कि जो टेम्परेचर की आवश्यकता होती है, तापमान की, वो कितना होना चाहिए, वो होना चाहिए 100 मिलियन, मतलब कि 10 करोड़, यहाँ पे लिख देता हूँ 10 करोड़ सेल्सियस। ये 10 करोड़ सेल्सियस इतना ज़्यादा है कि ये जो सूर्य पर जो उसका आंतरिक भाग होता है उसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, उससे भी 6 गुना ज़्यादा होता है। ठीक है, 6 गुना ज़्यादा सूर्य आंतरिक भाग का जो तापमान होता है उसका 6 गुना ज़्यादा होता है ये वाला टेम्परेचर, मतलब कि ये तापमान। तो इतनी ज़्यादा टेम्परेचर की आवश्यकता होती है इस अभिक्रिया को स्टार्ट करने के लिए। अब आप कहोगे कि यहाँ पे अगर ऐसा है तो सूर्य पर नाभिकीय नाभिकीय संलयन अभिक्रिया प्रारंभ क्यों होती है, वहाँ पे तो हाइड्रोजन हाइड्रोजन होते हैं और हीलियम बनाते हैं। तो इसका कारण होता है उसका गुरुत्वीय प्रभाव, उसके कारण इतना टेम्परेचर अचीव किया जाता है। ठीक है, गुरुत्वीय प्रभाव, उसका जो द्रव्यमान होता है वो बहुत ज़्यादा होता है और वो हाइड्रोजन हाइड्रोजन एटम को बहुत पास ले आता है। ठीक है, उसके कारण इनके टेम्परेचर में वृद्धि होती है और यहाँ पे प्लाज्मा का निर्माण होता है और ये प्लाज्मा हीलियम बनाते हैं और यही कारण है कि वहाँ पे ऊर्जा का स्रोत होता है। तो ये जो ऊर्जा आती है ये ही उससे निकलती है, यही हमारी तरफ पृथ्वी की तरफ आती है। तो सूर्य के ऊर्जा का स्रोत क्या है, हाइड्रोजन। और ये किस कारण होता है, इसका जो तापमान होता है वो लगभग गुरुत्वीय प्रभाव के कारण एक हाइड्रोजन संलयन नाभिकीय संलयन अभिक्रिया स्टार्ट कर देता है। अब दूसरा कारण क्या है कि एक कारण तो बता दिया इसको प्रारंभ करना ही मुश्किल है, फिर दूसरा कारण ये है कि इसका जो रख रखाव है, रख रखाव मतलब कि जब प्रारंभ हो गई है उसके बाद अब दिक्कत क्या आएगी कि इससे बहुत ज़्यादा तापमान उत्पन्न होता है, उस तापमान को सस्टेन करने के लिए एक विशेष धातु की जरूरत पड़ेगी।
तो ऐसी धातु कम ही होती है, मतलब कि बहुत ज़्यादा तापमान को जो सहन कर पाए ऐसी धातु नाभिकीय रिएक्टर बनाए, ऐसी धातु का नाभिकीय रिएक्टर बनाए तो ये पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर जब प्रारंभ करते हैं तो इसके लिए क्या करते हैं हम कि एक ऊर्जा देनी पड़ती है इसे। तो जो उत्पन्न ऊर्जा होती है इस नाभिकीय संलयन के दौरान, उससे भी ज़्यादा ऊर्जा की आवश्यकता होती है इसे स्टार्ट करने के लिए और इसे मेंटेन करने के लिए, मतलब कि जब स्टार्ट हो जाएगी उसके बाद भी इसे चलाने के लिए। तो ऐसा ऐसा नहीं है कि जब पृथ्वी पर ये नाभिकीय जो संलयन है अभिक्रिया, ये इसका कोई उदाहरण नहीं है, मतलब कि ये प्रैक्टिकली है, प्रयोगशाला में की गई है, ठीक है, प्रयोगशाला में हुई है। लेकिन इसका जब ऊर्जा के रूप में, जैसे कि हमारे नाभिकीय रिएक्टर विखंडन अभिक्रिया में यूरेनियम लेते हैं तो वो तो आसानी से हो जाता है, उसके रिएक्टर वगैरह बन जाते हैं। लेकिन ये नाभिकीय संलयन के दौरान इसका प्रायोगिक प्रयोगशाला तो हो चुका है, लेकिन इसको ऊर्जा के लिए यूज करना मुश्किल है। तो यही कारण होता है दोस्तों कि इसका जो तापमान होता है दस करोड़ होता है, उसको वो, वो तापमान देने के लिए इसे एक ऊर्जा की आवश्यकता होगी और वो ऊर्जा ही ज़्यादा होती है इससे जो उत्पन्न ऊर्जा होती है उससे। यही कारण होता है कि ये अभिक्रिया हम प्रायोगिक और नियंत्रित ऊर्जा स्रोत के रूप में प्रयोग नहीं करते हैं। तो दोस्तों ये हमारे उत्तर हो गए। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।